इजद वो चीज है जो किसी इंसान की जिंदेगी में अगर नहीं हो तो वो मुर्दे के समान है अगर आपको बिना किसी से मांगे, किसी से कुछ कहे बिना इजद चाहिए तो जीवन में सफल बनो, मेहनत करो इज़त और तारीफ मांगी नहीं जाती, कमाई जाती है, इज़त बहुत नहीं चीज है, इसकी उम्मीद घग्या लोगों से बिलकुल ना करें आज के टाइम में उसी की इज़त है, जिसके पास पैसा और पावर दोनों है, और ये दोनों नहीं है, तो बिना मेहनत के आप आगे नहीं बढ़ सकते, अगर आपके पास ये सब नहीं है, फिर भी आप इज़त कमा सकते हैं, उसके लिए आपको रिस्पेक्ट करना आना चाहि उन्हें अपने साथ कंदे से कंदा मिलकर चलाना सीखो, समाज में मान सम्मान पानी की लावजा सभी को होती है, लेकिन सम्मान की उमीद करना उसे कमाना सीखो, सम्मान हमें अपने द्वारा किये गए कारियों और वहवार से मिलता है, अगर आपने किसी से कोई वादा किया ह तो उसको वहिश्य पूरा करे, कभी किसी का विश्वास न तोड़े याद रखना दोस्त, एक छोटी सी भूल से मारी परसो की कमय इज़त एक जटके में खत्म हो जाती है अपने अंदर कुछ ऐसे गुण नाएं जो आपको दूसरों से अलग बनाते हूं गलत को गलत कहना सीखो, गरीब बेसारा पर हुए दूसरों का खंडन करना सीखो अपने सासा दूसरों के सम्मान के लिए हवाज उठाना सीखो आपने एक सीमान इधारत करो और उसे किसी पईसेश्वी में ना तोड़े सबसे जादा अपनी परसनल्टी पर ध्यान दें अपने बोल चाल खाने पीने, अच्छे व्यक्ति साथ उठने बैठने पर विशेय ध्यान दे बुरे लोगों से बचना सीखें बुरे कारे उसे कमाए गई दोलग से बचना सीखें क्योंकि दोलग क्या है साहब वो तो आती जाती रहेगी अगर इज़त एक बार चली गई तो वापिस नहीं आएगी और अन्त में जाते जाते हर व्यक्ति के जीवन में सम्मान महत्पून है क्योंकि सम्मान को गोंध है जो रिष्टो को जोड़ रखने का काम करती है